जैसे कि आप सभी को पता है कि स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए बहुत सारी कंपनीज अवेलेबल हैं, बहुत सारे सेक्टर्स हैं जहां पर आप अपनी सेविंग्स का इन्वेस्टमेंट्स करके उन पर अच्छे खासे रिटर्न्स कमा सकते हैं। लेकिन जब कभी भी हम लोग लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, पाँच साल के लिए, दस साल के लिए या over the period of time के लिए इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, तो यहाँ पर हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करनी पड़ती है और एक अच्छी कंपनी में इन्वेस्टमेंट्स करना पड़ता है। एक अच्छी कंपनी में इन्वेस्टमेंट्स करना पड़ता है, एक अच्छे सेक्टर में इन्वेस्टमेंट्स करना पड़ता है। इससे पहले मैंने एक वीडियो किया था जहां पर मैंने आपको बताया है कि अगर आप फ्यूचर में इन्वेस्टमेंट्स करना चाहते हैं, अगर आप फ्यूचर में अच्छे खासे रिटर्न्स कमाना चाहते हैं अपने इन्वेस्टमेंट्स पर, तो कौन से चार सेक्टर्स हैं जहां पर आपको इन्वेस्टमेंट्स करना चाहिए। ये वीडियो की लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इसके साथ साथ आप आई बटन पर क्लिक करके भी देख सकते हैं। इन चार सेक्टर्स में से एक सेक्टर था FMCG, fast moving consumer goods का। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इन डिटेल में बताने वाला हूं कि आखिर आपको इस एफएमसीजी के सेक्टर में इन्वेस्टमेंट्स क्यों करना चाहिए। इसके अलावा आज की वीडियो में मैं आपको ये भी बताने वाला हूं कि कैसे, कौन से वो रीजंस हैं जिसकी वजह से हम लोग यहाँ पर हायर रिजल्ट्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हमारे रेट ऑफ रिटर्न जो है, हमारे इन्वेस्टमेंट्स की ग्रोथ यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा होगी। इसके अलावा आज की वीडियो में मैं आपको ऐसे पांच एफएमसीजी की कंपनीज के बारे में बताऊंगा जहां पर आपको इन्वेस्टमेंट जो है वो जरूर करना चाहिए। नमस्कार, मेरा नाम है विमल और मैं एक फाइनेंस प्रोफेशनल हूँ। आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आज की वीडियो को शुरू करने से पहले सबसे पहले वीडियो को कर दो लाइक, शेयर, और अगर आप चैनल पर नए हो तो सबसे पहला काम करना है आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है। जैसे कि हम सभी को एफएमसीजी के फुल फॉर्म के बारे में पता है, इसका फुल फॉर्म है fast moving consumer goods. Market में इस सेक्टर में काफ़ी सारी कंपनीज हैं जो प्रोड्यूस करती हैं डेली रिक्वायरमेंट के गुड्स को। एग्जाम्पल के तौर पे कोई खाने पीने की चीज़ हो, कोई सोप, डिटर्जेंट या कुछ ऐसी चीज़ जो आपको रेगुलर लगती है। एफएमसीजी के सेक्टर में इन्वेस्टमेंट्स करने का सबसे मेन रीज़न, ये प्रोड्यूस करती हैं डेली रिक्वायरमेंट की चीज़। हम किसी भी चीज़ को नेगलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन जो डेली नीड्स होती हैं हम लोग उसको नेगलेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे मेन रीज़न ये है। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यह है कि ये अपना बिजनेस जो है, इन कंपनीज का बिजनेस कंटिन्यू चलता रहेगा। अगर कंपनी का बिजनेस कंटिन्यूस चलता है तो यहाँ पर नॉर्मल सी बात है कि ग्रोथ भी होगी। Last but not the least, अगर आप over the period of time in shares की ग्रोथ को देखेंगे, एफएमसीजी सेक्टर की ग्रोथ को देखेंगे तो काफी अच्छा डेवलप हुआ है। अगर मैं recent two to three years की बात करूँ तो इन कंपनीज के शेयर्स ने भी काफी अच्छा रिटर्न दिया है। होप करता हूँ कि अभी तक मैंने आपको जो तीन रीजंस बताए हैं ये आपको क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको शेयर्स में इन्वेस्टमेंट्स करना है तो यहाँ पर आपके पास demat account होना चाहिए, और अगर आपके पास demat account नहीं है तो demat account ओपन करने के लिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब मैं आपको बताता हूँ पांच कंपनीज जिनमें आप इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं और जिनमें आपको इन्वेस्टमेंट्स करने के बारे में सोचना चाहिए। यहाँ पर सबसे पहली कंपनी है हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड। अगर मैं हिंदुस्तान यूनिलीवर के करंट मार्केट प्राइस की बात करूँ तो ये 2700 के आसपास है, और इसके साथ साथ अगर मैं मार्केट कैप की बात करूँ तो ये 6.28 लाख करोड़ के पास है, जो कि काफी ह्यूज कंपनी है। और अगर आप इन्वेस्टमेंट्स करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको मिनिमम इन्वेस्टमेंट्स करना पड़ेगा 2800 रुपीज का। हिंदुस्तान यूनिलीवर के प्रोडक्ट्स के बारे में तो हम सभी को पता है, और ये इस सेक्टर की सबसे बड़ी कंपनी है। और अगर मैं इसके शेयर प्राइस की बात करूँ तो इसके शेयर प्राइसेस काफी कम गिरते हैं। दूसरी कंपनी है डाबर, और अगर मैं डाबर के शेयर के प्राइसेस की बात करूँ तो ये कुछ सिक्स हंड्रेड रुपीज के आसपास है और इसका मार्केट कैपिटल भी काफी अच्छा खासा है। अगर मैं डाबर के प्रोडक्ट्स की बात करूँ तो यहाँ पर डाबर भी काफी सारे प्रोडक्ट्स बनाता है जो डेली नेसेसिटी में काम आते हैं। इसमें इंक्लूडेड है कोलगेट, हनी एक्सेट्रा। तीसरी कंपनी है आईटीसी। आईटीसी में इन्वेस्टमेंट्स क्यों करना चाहिए, इसके ऊपर मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, तो आप उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं।
इसके अलावा अगर मैं रिसेंटली आईटीसी के रिटर्न्स की बात करूँ तो यहाँ पर आईटीसी का शेयर जो है वो टू जीरो टू रुपीज़ से टू थर्टी फाइव तक पहुँच गया था। इसकी वजह से इसके इन्वेस्टर्स को काफ़ी अच्छे रिटर्न्स कमाने को मिले हैं बहुत टाइम बाद। यहाँ पर फोर्थ नंबर पर आती है नेस्ले। नेस्ले भी काफ़ी अच्छी कंपनी है इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए और इसके इसके साथ साथ नेस्ले जो है वो एक मोनोपोली कंपनी है जो बनाता है इसके फूड प्रोडक्ट। इसके अलावा बहुत सारे मेडिकल प्रोडक्ट्स हैं जो सिर्फ यही कंपनी बनाती है। गेस व्हाट, मैंने नेस्ले पर भी एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है जहां पर मैंने एक्सप्लेन किया है कि नेस्ले में इन्वेस्टमेंट्स क्यों करना चाहिए और इसके साथ साथ मैंने ये भी बताया है कि नेस्ले एक अगला एमआरएफ बन सकता है। उस वीडियो का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चेकआउट कर सकते हैं। Last but not the least, यहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं पीएनजी में। पीएनजी भी एक एचयूएल की तरह कंपनी है जो कि इसका कॉम्पिटिटर है। पीएनजी के पास सोप एंड शैम्पू से रिलेटेड काफ़ी सारे प्रोडक्ट हैं। इसके साथ साथ ये एक कॉम्पिटिटर भी है एचयूएल का। अगर मैं इसके करंट शेयर प्राइस की बात करूँ तो करंट शेयर प्राइस सिक्स थाउजेंड रुपीज़ के आसपास हैं। स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए एफएमसीजी के सेक्टर में इसके अलावा भी काफ़ी सारी कंपनीज हैं, लेकिन ये पांच ऐसी कंपनीज हैं जिन्होंने लाइफ टाइम में अच्छे रिटर्न्स दिए हैं और इसके साथ साथ इनके शेयर्स में डाउनफॉल कभी नहीं आया है। आज की वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं। होप करता हूं कि आज की वीडियो से आपको समझ में आया होगा कि कौन से पांच शेयर्स हैं जहां पर आपको इन्वेस्टमेंट्स करने के बारे में सोचना चाहिए। I am hundred percent sure कि आपको आज की वीडियो का कंटेंट जो है वैल्यूएबल लगा है और आपको काफ़ी कुछ समझ में आया है। तो इस वीडियो को एंड करने से पहले इस वीडियो को कर देना लाइक, शेयर और इसके साथ साथ अगर आप चैनल पर नए हो तो इस चैनल को कर देना सब्सक्राइब। इसके अलावा अगर आप demat account ओपन करते हैं तो demat account ओपन करने के लिए हम लोगों को रेफर जरूर करें, क्योंकि अगर आप हमारे रेफरेंस से demat account ओपन करते हैं तो यहाँ पर मेरी टीम आपको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करती है। तो यहाँ पर आपकी इन्वेस्टमेंट्स की इन्वेस्टमेंट्स भी हो जाती हैं और आपको एक रेफरेंस भी मिल जाता है कि इन्वेस्टमेंट्स करना कैसे है। मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए signing off and happy investing.